The News15 में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं रिया तोमर। इस समय की नजाकत कहें या फिर हुक्मरानों की मनमानी की पाकिस्तान में भारतीय संस्कृति की बात की जाने लगी है। भले ही पाकिस्तान अपने आप को इस्लामिक देश मानता हो, पर वहां पर भी हिन्दू DNA की बातें हो रही हैं। इसे भारतीय संस्कृति का प्रभाव ही कहा जाएगा कि विभाजन को भले ही 75 साल से ज्यादा का वक्त बीत चुका हो, पर आज भी सीमा के दोनों ओर बंटवारे का दर्द महसूस किया जा सकता है। जमीनी हकीकत तो यह है कि भारत और पाकिस्तान का एक साझा इतिहास रहा है। वह बात दूसरी है कि पाकिस्तान के हुक्मरान इसे नकारते रहे हैं, जबकि नस्लीय तौर पर भी भारत और पाकिस्तान के लोग एक ही हैं। यह पाक हुक्मरानों के मुंह पर तमाचा ही कहा जाएगा कि खुद पाकिस्तान के कई विचारक उनकी इस सोच को गलत मानते हैं। इनमें से ही एक हैं परवेज हुदभॉय। इतना ही नहीं, पाकिस्तान आमजनों को भी खुले मन से भारत और भारतीय संस्कृति की तारीफ करते सुना जा रहा है। पाकिस्तानी विचारक परवेज हुदभॉय का कहना है कि भारत और पाकिस्तान का इतिहास साझा है। वो कहते हैं कि हम लोगों का तो DNA भी एक है। अब देखा जाए तो एक मुसलमान और एक बनिये का DNA एक है और उनका अरब से कोई भी नाता नहीं है। परवेज अमीर अली हुदभॉय एक पाकिस्तानी परमाणु भौतिक वैज्ञानिक और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। उन्होंने फॉर्मन ईसाई कॉलेज में प्रोफेसर और उससे पहले कैद आजम विश्वविद्यालय में भौतिकी पढ़ाई है। इसके साथ ही हुडबॉय पाकिस्तान में बोलने की आज़ादी, धर्मनिरपेक्षता, वैज्ञानिक सोच और शिक्षा की आज़ादी को बढ़ावा देने वाले एक कार्यकर्ता भी हैं। परवेज हुदबॉय भौतिक विज्ञानी रहे हैं, लेकिन उन्होंने इसके साथ ही पाकिस्तान के इतिहास और मजहब का भी सारा गहरा अध्ययन किया है। हाल ही में उन्होंने Pakistan origin identity and future नाम से एक नई किताब लिखी है। इस पर उन्होंने कहा भी था कि भारत और पाकिस्तान का एक साझा इतिहास है। वो कहते हैं कि जब तक पाकिस्तान इस बात को मानेगा तब तक वो अपनी पहचान के संकट से गुजरता रहेगा। उन्होंने यहाँ तक कहा कि भारत के एक बनिए और मेरे जैसे मुसलमान का भी DNA एक है। उन्होंने तो यहाँ तक कह डाला कि अगर हम अपने परिवार का भी DNA निकालें तो हमारा ओरिजिन कहीं ना कहीं एक ही मिलेगा। वो कहते हैं कि आज पाकिस्तान में अर्तुगरुल गाजी जैसे ड्रामा चल रहे हैं। ये तुर्की का इतिहास है, लेकिन हम उससे खुद को जो है पर पड़े, जबकि भारतीय उपमहाद्वीप का तो अलग ही इतिहास था। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में आज खुद को अरब या तुर्कों से जोड़ने की होड़ है। यही वजह है कि हर शख्स अब खुद को सैयद बताने में जुटा है। यही पाकिस्तान का असल में संकट है।
परवेज हुदभॉय कहते हैं कि पाकिस्तान का एक संकट युद्ध भी है। उनकी छह लाख की सेना है और उसे भी सिर्फ इसलिए बनाया गया है ताकि कश्मीर की जंग लड़ी जा सके। इस चक्कर में पाकिस्तान तीन जंग हार चुका है। परवेज ने सुझाव दिया कि पाकिस्तान को कश्मीर के मसले से आगे बढ़कर इकोनॉमी पर ध्यान देना चाहिए। यही नहीं, पाकिस्तान में लोकतंत्र न होने की बात करते हुए वो ये भी कहते हैं कि यहाँ तो सेना ने पूरे देश को गर्दन से पकड़ रखा है और ऐसा कोई देश नहीं है जहां फौज ही इकोनॉमी को चला रही हो। सच्चाई तो यह है कि जो आज जिन सब देशों की अलग पहचान बना दी गई है वो देश कभी एक ही थे। भारत की स्थापना वैदिक काल में हुई थी, तब यह हिमालय से लेकर दक्षिणी सागर तक फैला हुआ था। उस दौरान अफगानिस्तान, पाकिस्तान, Iran, Nepal, Bhutan, Tibet, Myanmar, Bangladesh, Cambodia, Malaysia, Thailand और इंडोनेशिया अखंड भारत का ही हिस्सा हुआ करता था। हालांकि गुप्त वंश के बाद अखंड भारत बढ़ता चला गया। गुप्त वंश के खत्म होने के बाद Iran, Thailand, Cambodia, Indonesia, Malaysia और तिब्बत भारत से अलग हो गए। इन देशों के अलग होने के बाद बस श्रीलंका, नेपाल, भूटान, म्यांमार, अफगानिस्तान और पाकिस्तान ही अखंड भारत का हिस्सा रह गए थे। मौर्य साम्राज्य पश्चिम में ईरान से लेकर पूर्व में बंगाल और उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में तमिलनाडु तक फैला हुआ था। 185 बीसी में इस साम्राज्य के पतन के बाद अखंड भारत बिखरने लगा और कई देश इस दौरान आजाद हो गए। 1310 ईस्वी में अंग्रेजों ने श्रीलंका को चोल और पांड्या के कब्जे से छुड़ाकर अपने कब्जे में ले लिया। साल 1907 में अंग्रेजों ने भूटान को भारत से अलग कर दिया। इसके बाद 1919 में अफगानिस्तान भी भारत से अलग हो गया। उन्नीस में भारत की आजादी के दौरान पाकिस्तान और बांग्लादेश को भी अंग्रेजों ने भारत से अलग कर दिया। तो क्या इन सब के बावजूद कहा जा सकता है कि पाकिस्तान और भारत कभी एक हो सकते हैं? क्या कभी हिंदू muslim के नाम पर छिड़ी जंग पूरी तरह खत्म हो पाएगी? सोचने की बात यह भी है कि भारत में इस बंटवारे के बाद बड़े स्तर पर muslim लोगों ने खुद को भारत का हिस्सा मानकर हिंदुस्तान को चुना। अब आती है सबके DNA की बात। साफ तौर पर कहा जाए तो DNA बस पहचानने का जरिया है, लेकिन असल पहचान तो उस दिल से है जो कभी किसी देश की जनता के लिए नहीं भड़कता है। भारत और पाकिस्तान, हिंदू muslim और ये देशों के बंटवारे की चर्चा आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइए और आगे क्या वीडियो लेकर आऊं ये बताना बिल्कुल ना भूलिएगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।